और मित्रों, स्वागत है आप सभी का Basant Bihar में। कभी कभी ऐसा भी होता है कि इंतज़ार की घड़ियाँ इतनी लंबी होती है कि इंतज़ार भी करते करते इंसान थक जाता है। इसी तरह से हुआ है कुछ मनीष कश्यप का जो रीजन है, आज वो छूटने वाले थे। हम फिलहाल betiya में ही मौजूद हैं और उनके माँ का जो हम इंटरव्यू लिए हैं, उनकी माँ के पास जब हम जब हम गए थे तो बड़ा उत्साहित थी, बोल रही थी कि भाई नौ महीने के बाद जो हमारा लड़का है वो वनवास काट के कहीं ना कहीं आ रहा है घर पे। और जो उनके गांव के लोग थे वो भी काफ़ी उत्साहित थे, घर पे कुर्सियां वगैरह लगी हुई थी। लेकिन अब रीजन जो इसमें निकल कर आ रहा है कि वो आज नहीं छूट पा रहे हैं। बाईस दिसंबर को पाँच बजे तक वो नहीं छूटे हुए थे और पाँच बजे के बाद से जब कैदियों की गिनती हो जाती है उसके बाद से किसी भी कैदी की रिहाई नहीं की जाती है। इस तरह का नियम है। अब नहीं छूटने का जो रीजन है वो रीजन ये बताया जा रहा है कि उनके नाम को लेकर कुछ ना कुछ स्पेलिंग में प्रॉब्लम आ गया था। इस वजह से जब वह कागजात जेल में गया तो जेल के जो भी कर्मी है वो वापस कर दिए कि कहीं ना कहीं जो स्पेलिंग है वो सही नहीं है। उसके बाद से वो फिर कोर्ट में ले जाया गया, हालांकि आज सही नहीं हो पाया। अब कल देखना है तेईस दिसंबर को के कि उसमें सुधार किया जा रहा है या नहीं। अब सोचने वाली बात यह भी है कि अगर तेईस दिसंबर को सुधार करके नहीं लाया जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये जो इंतज़ार है और भी लंबी हो जाएगी, दो जनवरी के आसपास तक चला जाएगा, क्योंकि कल के बाद जो है वो कोर्ट बंद हो जाएगा। उसके बाद से जो इंतज़ार है वो और भी लंबा हो जाएगा। हालांकि जो उनके समर्थक हैं वो पूरी तरीके से टकटकी लगाए हुए थे कि कहीं ना कहीं जो मनीष कश्यप है वो निकल कर आएंगे, लेकिन आज ये ऐसा नहीं हो पाया और आज ऐसा होगा भी नहीं। अब जो वहाँ पे यूट्यूबर है, मीडिया कर्मी है, और अब उनकी हज़ारों की तादाद है और काफ़ी देर से वो लोग मान लीजिए कि वहाँ पे लाइव चला रहे थे। और कई यूट्यूबर या मीडिया कर्मी ऐसे भी हैं जो कुछ भ्रामक खबरें भी फैला देते हैं कि भाई वो निकल गए, निकल गए, निकल गए, इस तरह से, और भ्रामक खबर की वजह से लोगों में थोड़ा इधर उधर। तो मैं उन ब-, बंधुओं से ये निवेदन करूंगा कि वो लोग भ्रामक खबरें न चलाएं, जो सटीक खबरें आ रही है वहीं चलाएं, क्योंकि पटना में जो लोग हैं beurre जेल के पास, अब कई बार ये खबरें फैली कि वो निकल गए बाहर, कई बार ये हुआ कि लास्ट में चलकर ये हुआ कि नहीं वो बाहर नहीं निकल पाए हैं। और कल जब उनके नाम का स्पेलिंग सुधारा जाएगा तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि हमें पूरी तरीके से उम्मीद है कि वो कल बाहर आ जाएंगे। और फिलहाल हम betiya में ही हैं और यहाँ से हम सुबह कल फिर जाएंगे उनके घर पे और हम चाहेंगे कि जो भी वहाँ का अपडेट है हम आप सभी को दिखाएं। हालांकि हम इसलिए रुक गए कि हमें ये जानकारी मिली थी और उनकी माँ भी बोल रही थी कि जब वो पटना से छूटेंगे, जेल से निकलेंगे beurre जेल से, तो डायरेक्ट अपने पैतृक घर पे ही आएंगे, लेकिन ये ऐसा नहीं हो पाया, वो निकले ही नहीं तो फिर आएंगे कैसे। अब देखना ये है कि कल वो निकल पाते हैं या नहीं। और जो भी मान लीजिए कि मीडिया कर्मी है, ये काफ़ी संख्या में वहाँ पे पहुँच गए हैं। तो इन लोगों से भी विनती होगी कि भाई काफ़ी संख्या में अगर वहाँ पे पहुँच जाते हैं तो जो पुलिस प्रशासन है वो भी थोड़ा बेचैन हो जाती है और उनको कमांड करने में, तो ये भी मान लीजिए कि एक छोटा मोटा रीजन हो सकता है कि मान लीजिए कि मनीष कश्यप की छूटने में देरी हो। लेकिन अब मान लीजिए कि अगर उनका स्पेलिंग सही होता तो मुझे नहीं लगता है कि उनके छूटने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती। तो अब कल देखना है कि कल वो जेल से निकल पाते हैं या नहीं। हालांकि कागजी कार्रवाई जो भी है वो पूरी तरीके से पूर्ण हो चुकी है, केवल नाम में स्पेलिंग की प्रॉब्लम की वजह से आज रुक गई। तो कभी-कभी इंतज़ार की जो घड़ियाँ होती है वो काफ़ी लंबी हो जाती है और जो भी उनके समर्थक है काफ़ी बेचैन है, जो उनके घर के लोग हैं, जो उनके गांव के लोग हैं। गांव में हम उनके देखे कि भाई बैंड बाजे और डीजे वगैरह भी सब बच्चे बजा रहे थे और जो औरतें हमें मिली थी राह चलते हुए जो घास वगैरह चारा वगैरह मवेशी का ले जा रही हो, तो वो भी काफ़ी उत्साहित थी कि आज उनके गांव का बेटा आ रहा है, जो जिसने पत्रकारिता को एक अलग ही तरीके से परिभाषित किया। तो ये आज की खबर निकल कर आ रही है। चलिए अब कल जैसे भी होता है तेईस दिसंबर को हम आप सभी को दिखाएंगे। हालांकि इंतज़ार की घड़ियां तो बढ़ गई है, लेकिन इंतज़ार की घड़ियों के साथ साथ हम भी थोड़ा इंतज़ार जरूर करेंगे। चलिए हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मुद्दे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।